कि फाइंड नंबर ओफ वेज इन्न विच्छे शिक्स पर्संस आउट ओफ फाइब मैन और फाइब वोमन कैन बी सिटेड अट राउंड टेवल सब्सक्राइब टू मैं आर नेबर टूगेदर ठीक है तो बिसकलि अपने को फाइब मैन और फाइब वोमन में से शिक्स पर्सं फाइब मैन प्लस फाइब वोमन है तो इसमें से अपने को 6 पर्सं के लिए ग्रूप बनाना है तो possibility क्या क्या है यहां पर है पर फाइब सारे के सारे मैन ले और वन वोमन ले यह भी क्या आगे अपने पस यह भी 6 लोगों के लिए टीम हो गई let's say अपन यहाँ पर 4 men लेते हैं और remaining 2 women लेते हैं यह भी 6 लोगों की team बन गई यहाँ पर 3 men ले plus 3 women ले यह भी 6 लोगों की आगए अपने बस team आगई और next case अपन लेते हैं let's say 4 men और 2 sorry, यहाँ पर 2 men और 4 women ठीक है, तो men को अपन decrease कर रहे हैं यहाँ पर next case क्या जाएगा, यहाँ पर 2 men और यहाँ पर आजएगा यह 4 women और यहाँ पर आजएगा next case अपन क्या करें one man और सारे के सारे women ले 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 हैं, ठीक है, तो 5 women अब इसमें सपने को कौन सा case favorable होगा, वो अपने को count करना ठीक है, case कों से करना है इनको, इन 6 लोगों की जो team बन रही है, इनको round table पर बिठाना है such that no 2 men are never together, ठीक है 2 men are never together अब अगर अपन देखे, minimum 2 men तो होने ही चाहिए, तो minimum 2 men होने चाहिए, और वो एक साथ ना बैठे तो condition क्या जएगा minimum, such that no 2 men are never together team बनाई है, 5 men और 1 women की इसको अगर अपन round table पर sit कराएं तो 2 men adjacent आजएगा तो ये case favorable case नहीं है ठीक है, 4 men और 2 women वाले case में अगर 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 अब देखे 2 men, 2 women को अगर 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 आपन round table पर बिठाएंगे तो अपने बस जो condition को fulfill satisfy नहीं कर रहा है तो बांके के यह remaining 3 case जो है यह satisfy कर रहा है इसके लिए अपन क्या करें यहाँ पर अपने को क्या case है यह 3 men और 3 women का case है इसमें 2 men को अपने को एक साथ नहीं बिठाना है ठीक है तो let's happen सबसे पहले क्या करें 5 women में से 3 women select करें 5C3 से अपने 3 women select किया ठीक है तो अगर circular table पे n things को arrange करते हैं तो उसके लिए formula क्या होता n-1 factorial तो अपने पास क्या है 5C3 से अपने 3 women select किया और इनको round table पे पहले sit करवा दे 2 factorials है अब अगर अगर अपन 3 women को round table पे बिठाए तो अपने पस 3 gaps आएंगे ठीक है यहाँ से अगर आपन देखे round table पे अगर 3 gaps आएंगे तो वो man को साथ नहीं बिठाने के लिए पन क्या करें इन women's के जो gaps है उसमें man को बिठा दे ठीक है यह क्या आगए 5C3 से अपने 3 women select किया उसको अपने circular table पे range कर दिया किसे 2 factorial से इन 2 अब अपने पास कितने gaps आगए 3 gaps आगए इन 3 gaps में 3 men को बिठाना है तो उसक 3 gaps हुए इन gaps में अपन 3 men को बिठा दे 3 factorial से यह क्या आगया man सारे separated हो गए तो यह case हो गया अब इस वाली case में देखे तो अपन पहले 4 women select करते है तो 5C4 से 4 women select करते है 5C4 से 4 women select किया और 4 women को circular table पे अपन बिठाएंगे 3 factorial से 3 factorial से अपने इसको बिठा दे और अब अब अपने C2 और उन दो gaps में 2 men को बिठा दे 2 factorial से ठीक है यहाँ अगर अगर अपन gaps 3 के 3 gaps को select करते हो तो 3C3 से क्या आता value 1 आता ठीक है यहाँ पन 1 से multiply कर देते है यह 1 क्या है 3C3 से अपन ने 3 gaps select किया ठीक है लिखी देता हूं इसको अपन 3C3 से 3 gaps select किया था और उस 3 gaps में 3 men को बिठा था 3 factorial से similarly अगर अपन इसकी value देखें तो 5C5 से अपन 5 women select करें और 5 women को अगर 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 अपन circular table पर बिठा देंगे n-1 factorial से arrange करते है circular table पर n things को दिया देगा 4 factorial तो women को अपन ने circular table पर arrange करवा दिया अब अब अपने पस कितने gaps होंगे 5 gaps तो 5 gaps में से वही एक gaps select 5C1 से और उ अपने पस total number of case हो जाएगा for the given situation अगर अपन यहां पर इसको solve करेंगे तिया value आ जाएगा 5C3 के value होती है अपने पास 5C3 के value हो जाएगी 5 into 4 divided by 2 तिया जाएगा 2 10 तो 5C3 के value क्या हो जाएगी 10 तिया जाएगा अपने पास 10 into 2 factorial के value 2 और 3C1 के value क्या हो जाएगी 1 और 3 factorial के value 6 plus 5C4 के value क्या हो जाएगी 5 into 3 factorial value क्या हो जाएगी 6 5C4 के value 5 और 3 factorial value 6 into 4C2 के value हो जाएगी 4C2 के value 4 into 3 divided by 2 तो 4C2 की value क्या होती है 6 इंटू 2 factorial की value 2 प्लस 5C5 की value क्या 1 4 factorial की value 24 इंटू 5 5C1 की value 5 इंटू 1 यह क्या आजगा अपने बस total number of wage for the given situation यह आजगा अपने बस 120 प्लस इसकी value हो जाएगी प्लस में 6 इंटू 636 प्लस 10 360 प्लस 120 इसको अगर अपने अड़ करेंगे यह value आजएगा 436 यह आजएगा अपने पास 600 ठीक है यह अपने पास 600 total number of favorable cases हो जाएगा